अज का वीडियो देखने के बाद जितने भी सनी पाजी के फैंस हैं वो सबी बहुत खुश होने वाले हैं अब इकल मैंने सफर मुवी के उपर एक वीडियो बनाया उसके पहले मैंने बनाया गदर 3K पर वीडियो और आज का वीडियो भी उतना ही बाप लेवल का होने वाला है जितना जो पिछला दो वीडियो था तो पिछले दो वीडियो के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया हैं आप लोग देख लेना एक और बात दोस्तो सनी पाजी जो धमाका किये हैं 2023 में 2025 में भी धमाका करने वाले हैं और उसी से जुड़ी एक बहुत इंपोर्टन अपडेट मैं आप सभी के लिए लेकर आ गया हूँ तो जितने भी बॉबी देवल, सनी देवल, अक्षय कुमार के फैंस हो यार चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल नोडिफिकेशन आइकन को दबा दो और भाई वीडियो को ज़रूर लाइक कर देना क्यूंकि भाई बहुत बहनत लगती है ऐसे वीडियो ऐसे अपडेट्स लाने के लिए तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं दोस्तो आज का वीडियो जो है दिस इस अबाउट हाउसफूल फाइव के लिए अप्रोच किया गया है सनी देवल को हाउसफूल फाइव एक बहुत ही बड़े बजट की मुवी है और बोला जा रहे है कि इस मुवी का बजट हाउसफूल फाइव है उसमें एक रोल ओफर किया गया है सनी देवल को अब सुनने को यह मिल रहा है कि अब तक आपको पता है कि हाउसफूल फाइव में बबी देवल थे तो एक और देवल का नाम जुड़ने जा रहा है हाउसफूल फाइव से और वो है सनी देवल और सनी देवल होने वाल है हाउसफूल फाइव का पार्ट यह बात्चीत चल रही है और मैं बहुत ज़याधा खुश हूँ और सनी देवल वापस से कॉमेड़ी में कमबैक करने कुछ लोग बोलते सनी दियौल को कॉमेडी करनी कैसे करेंगे कॉमेडी कॉमेडी करनी नहीं आएगी तो भाई मैं आपको याद दिला दूँ सबको याद है ना यमला पगला दिवाना फ्रेंचाइज सनी दियौल का भी एक कॉमेडी तगड़ा फ्रेंचाइज है यमला पगल दिवाना मेरे बचपन का फेवरेट मुवी है और उससे बढ़िया कॉमेडी मुवी मैंने आज तक देखी भी नहीं है मैं आपको बता दूँ इस टाइम में जितनी भी हेरा फेरी फ्रेंचाइस के बाद जितनी भी मुवी आई है और जो भागम भाग मुवी है इन सभी फ्रेंचाइसी को हटा दो अगर आप उसके बाद जो करेंट जेनरेशन की जो अगर आप कॉमेडी मुवी बात करूँ तो वो है सिरिफ एक ही मुवी वो है यमला पगला दिवाना सीरीज और सनी देओल कमबैक कर रहे हैं कॉमेडी में अक्षन में तो जंडे गाडी रहे हैं और सस्पेंस थ्रिल सोशल ड्रामा के लिए एक से एक मुवी कर रहे हैं सफर कर रहे हैं सोशल ड्रामा के लिए अक्षन के लिए करने वाले हैं गदर थ्री लाहौर 1947 तो सनी देओल का लाइन अप तगड़ा है एंड सनी दियॉल के फैंस आज बहुत खुश होने वाला तो भाई वीडियो को जरूर लाइक करो यार एक और चीज़ आपको बता दूँ कि सनी दियॉल मेरे ख्याल से वो एक इस मुवी में भले कॉमेडी ना करे कॉमेडी मतलब सनी दियॉल कुछ फनी कॉमेडी अगर ना करें मतलब तो सनी दियॉल इसमें सिचुवेशनल कॉमेडी कर सकते हैं सिचुवेशनल कॉमेडी जो वो यमला पगला दिवाना में किये हैं और जो मितुन ने करा हुआ था हाउस फुल टू के लिए तो वैसा ही हमें कुछ देखने को मिल सकता है इस movie में and I am very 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 excited to see Sunny Deol, Bobby Deol and Akshay Kumar वो तीनों को मैं एक picture में देखने के लिए बहुत ज़़ा खुश हूँ and मैं आपको बतारो 90's के जितने भी actor है Sunny Deol, Nana Pategar, Anil Kapoor, Akshay Kumar, Bobby Deol ये सभी लोग आ रहे हैं एक साथ आपको थेटर्स में वापस लाने के लिए and हसाने के लिए and box office में धूम मचाने के लिए दोस्तो आज का वीडियो कैसा लगा आप कमेंट में बताओ और आप Sunny Deol और Akshay Kumar को एक साथ देखकर कैसा फील करोगे आप थेटर्स में बड़े परदे में आप कमेंट में जरूर बताना and आप ये भी जरूर बताना कि भाई हर कोई Sunny Deol के पीछे क्यों पागल हो रहा है यहर Sunny Deol के पीछे क्यों पागल हो रहा है comedy industry जो है वो उतनी बड़ी industry नहीं है कि comedy movie आपको 1000-2000 collection करा के दे देंगी ऐसा नहीं है बट Sunny Deol अब जुड़ गया है इसमें से तो Sunny Deol तो अल्रेडी भाई ट्रेंड पे चल रहा है लोग पागल हो रहे है Sunny Deol के लिए तो Sunny Deol को इन लोगों ने बहुत ही अलब सही पिक्चर में ले लिया आपकी जो household 5 है अक्षय कुमार जी आपकी हिट होने वाली है अब लिख कर ले लो